नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि वालों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 30 मई से राजा जैसे ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। अब माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको अनेकों प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशखबरी और बड़ी-बड़ी सफलताएँ मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में कुछ ऐसे बड़े चमत्कार होंगे, कुछ ऐसी बड़ी बातें होंगी, कुछ ऐसे बड़े बदलाव होंगे जिससे कि अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, वो बड़ी बड़ी खुशखबरी कौन सी है, इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें। इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कैसा रहेगा आने वाले समय में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर। कन्या राशि के जातकों, आजकल के इस महंगाई भरे दौर में कौन नहीं चाहता कि उसके पास धन की कमी हो। हर किसी की चाहत होती है कि उसके पास सभी इच्छाएं पूरी करने के लिए ढेर सारा धन हो, और जब ढेर सारा धन होगा तो ऐसो आराम की ज़िंदगी भी होगी। यदि बहुत सारा नहीं हो तो कम से कम इतना धन हो कि वह अपना गुजारा कर सके। आज लोगों की ज़िंदगी में अगर रुपया पैसा नहीं है तो घर के बुरे हालात हो जाते हैं, उन्हें गरीबी का मुंह देखना पड़ता है। और आपके पास धन है तो हर क्षेत्र में कामयाबी मिलती है और घर में खुशियां छाई रहती है और आपके सारे बिगड़े हुए काम बनते चले जाते हैं। धन पाने के लिए लोग कड़ी मेहनत करते हैं। कुछ लोग छल कपट के द्वारा जल्द से जल्द धन कमाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अमूमन लोगों की यही शिकायत होती है कि धन उनके पास आता है और जल्द चला भी जाता है। इसलिए कहा जाता है कि धन सदैव ईमानदारी से कमाना चाहिए, क्योंकि वही धन हमारे सही काम आता है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी जी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके ऊपर हो जाए उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में सभी का भाग्य एक बराबर नहीं होता। किसी की अमीरी और किसी की गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकियों से अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक पड़ता है। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अब ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग 30 मई को बन रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी कन्या राशि के जातकों के ऊपर मेहरबान हो रही हैं। दोस्तों, 30 मई को सोमवती अमावस्या है और साथ ही साथ इस दिन शनि जयंती भी है। और साथ ही साथ दोस्तों, 30 मई को सर्वार्थ सिद्धि योग और साथ ही कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं।
साथ ही इस दिन वट सावित्री का महापर्व भी है। दोस्तों 30 मई को कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से और सर्वार्थ सिद्ध योग के बनने से माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि कन्या राशि के जातकों आपके ऊपर रहने वाली है, जिससे कि अब आपकी सभी मनोकामनाएँ माता लक्ष्मी जी पूरी करने वाली हैं। माता लक्ष्मी कृपा से आप लोगों की किस्मत अब बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों 30 मई के बाद अब आप राजे जैसे ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। माता लक्ष्मी जी आपके घर में पधारने वाली हैं, जिससे आपके जीवन में अनेकों प्रकार की खुशियाँ आने वाली है। आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ माता लक्ष्मी से प्राप्त होने वाले हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपका मानसिक रूप से धार्मिक भावनाओं का उदय होगा। आपके लिए यह संयोग बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायक साबित होगा। आपके जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध और मधुर बने रहेंगे। आराम करने के लिए आने वाले दिन और आपके लिए यह दिन शानदार रहेंगे। पति पत्नी कहीं बाहर घूमने फिरने जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ बरसेंगी। साथ ही साथ विवाह में देरी हो रही थी जिन जातकों के माता लक्ष्मी कृपा से जल्द नए रिश्ते आएँगे। शुभ कार्यक्रम हो सकते हैं, मांगलिक कार्यक्रम संपन्न हो सकते हैं। माता लक्ष्मी कृपा से अब 30 मई के बाद राजे से ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य आपके अटके हुए हैं, वो कार्य अब आसानी से पूरे हो जाएँगे। महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। साथ ही साथ इसमें आपकी आमदनी बढ़ेगी और दिन दुगनी रात चौगुनी होगी, तरक्की होगी। साथ ही माता लक्ष्मी कृपा से अब आपको नई जॉब लगने की संभावना है। बिज़नेस व्यापार कारोबार का विस्तार करेंगे। महत्वपूर्ण आपको लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, उनमें विशेष रूप से सफलता प्राप्त होगी। अनेकों प्रकार के धन लाभ के योग बन रहे हैं। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य अभी तक अधूरे थे, उनमें विशेष रूप से सफलता प्राप्त होगी और मनचाही नौकरी मिलेगी। साथ ही बिज़नेस व्यापार में दुगने धन लाभ के साथ आगे बढ़ेंगे। कन्या राशि को अब इसलिए तो कहा है कि मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 30 मई से राजा जैसी ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा, क्योंकि अब आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी मेहरबान होने वाली हैं। दोस्तों 30 मई को कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने से माता लक्ष्मी खास कृपा बनी रहेगी कन्या राशि को आपके ऊपर। और आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहेगा, संतान की प्राप्ति होगी और प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी, मधुरता आएगी, धन संपत्ति में इजाफा होगा। इस समय बैंक बैलेंस बढ़ेगा और धन खर्चों में कमी आएगी। माता लक्ष्मी कृपा से आपको अनेक योजनाओं का लाभ मिलेगा, साथ ही साथ अनेक क्षेत्रों से विशेष लाभ देखने को मिलेगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, उनमें विशेष रूप से सफलता प्राप्त होगी। महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा और आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ काफ़ी कारगर साबित होगी। जो कार्य आपके अधूरे थे, रुके थे, उनमें विशेष रूप से सफलता प्राप्त होगी। साथ ही महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा और इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी और तरक्की पाने के लिए आप जो प्रयास करेंगे, सफलता मिलेगी। माता लक्ष्मी कृपा से विदेश जाने की संभावनाएँ बन रही है। विदेशी कंपनी से लाभ होगा और विदेश में आपको बड़े कंपनी से ऑफ़र आ सकते हैं। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएँगे, महत्वपूर्ण सफलताएँ प्राप्त होंगी। साथ ही आप इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे।
आपकी आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से अब आप इसमें कोई नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि इसमें विदेशी कंपनी से लाभ होगा, विदेश जाने की योजनाएं बनाएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है और माता लक्ष्मी कृपा से खास उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अनेक जगहों से आपको धन का लाभ होगा। माता लक्ष्मी कृपा से 30 मई से अब आपकी ज़िंदगी में नया बदलाव देखने को मिलेगा। राज्य से ज़िंदगी जीने का अवसर मिलेगा। गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे और नए घर का निर्माण करेंगे। साथ ही साथ नए भवन के निर्माण करने से विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी और महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेंगे, अच्छे लाभ होंगे। साथ ही कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, यानी कि इसमें आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। साथ ही साथ लाभ की स्थिति मजबूत रहने वाली है। व्यापार में उपलब्धियां प्राप्त होंगी, हर जगह से आपको धन का लाभ होगा और इसमें आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की भी प्राप्त करेंगे। साथ ही साथ आपके कार्य क्षेत्र में इजाफा देखने को मिलेगा, मजबूती देखने को मिलेगी। कोई भी काम अगर अटका हुआ था तो उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही आपको कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। इसमें मान सम्मान की प्राप्ति होगी, समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोकप्रियता बढ़ेगी। राजनीतिक क्षेत्रों में आपको बड़ा पद हासिल हो सकता है। घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। माता लक्ष्मी कृपा से कन्या राशि को अब आपको कई योजनाओं का लाभ मिलेगा। मीठी वाणी से महत्वपूर्ण कार्य करवाते नजर आएंगे। साथ ही इसमें स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, स्वास्थ्य बेहतर होगा। इसलिए तो कहा है दोस्तों कि मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि कन्या राशि के को तीस मई से राजेश जिंदगी जीने का अवसर मिलेगा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय शनिदेव, साथ ही जय माँ लक्ष्मी। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।